मोल कोंसेट में तो सबषब इचिए लिए आते हैं वो है अगर इसका अब फॉर्मिला लिकना तो इसका फॉर्मिला क्या एगा कि mass of that quantity in compound, mass of that quantity in compound, total divide mass of the compound, और आप परसंटेग्स कितने से निकादे हैं तो hundreds, therefore suppose आपको oxygen के परसंटेग्स पाइंड कितने हैं कि XO को, तो सबसे पहले हैं XO में oxygen कितने हैं 1 में, उसका molecular weight जोगा है, 4 तो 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 हम्मारा XO का molecular weight कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा, अब बात करते हैं percentage, percentage of oxygen, right so total mass of the quantity in compound, तो oxygen कितना है, water में, एक ही है, so 1 into 16, that is 16, and total mass of the compound कितना होगा, 18 होगा, so 60 by 18 into 100, right, यह जो answer आएगा, जो आएगा, इतने percentage of oxygen जो है, जो है, तो होगा, इतने percentage of oxygen जो है, जो है, 1 moles of water में होगे, right, if you want to find a percentage of chlorine in NaCl, one mole of NaCl, right, तो Na कारे करे के लिए होगा है, फोटीक का 35.5 होगा, right, so यहां पे कितने को है, जो इतने के बन है, तो चले 5 तो है, उसका formula लिए total is 35.5, divided by total कितना होगा, इसका water mass 58.5 होगा, so 58.5 into 100, right, जो भी answer आएगा, आपका, अरसने इतने कमपोचिशन में आजाएगा, right, screenshot लेडो अपसने उसको निकाल रहाँ, right, तो यह molar mass, पहले तो आपको molar mass मालूम होना जाएगी, molar mass के से fine किया जाएगा, इसी यह पहले मैंने आपको इसके अगले वाले class में निखाया ना कि, how we can find the molecular mass, how we can find formula mass, right, so molecular mass को आपको standard 9 में भी देखा रहा, standard 9 में भी आपको लो समच में आ iso 4, percentage of sulfur E H2 so 4, right, so सबसे रहे, X2 so 4 तो तो अपको निखे रहा हुडन है, molecular mass के ना है, hydrogen रहा हुडन होना रहा है, oxygen हाँ है 16 रहना हा, so तो इसमे हा 32, so हम हम किसके परसने कि अधितान तो है, अब हमको इसनीज़ करता है lo तो इसका अपर के परसंटे तो कॉंपाउंड में नहीं है, ही तो 1,232, डिवाइड टोकल 98,500, राइट, इसकी हमें यह जाएगे, फोर सब्सकोज आपको टी कलना है, परसंटे जोग, O2, इन्को X2, O2, राइट, उभी महाँद इसी है, इतने अउसिट्न है, राइट, तो हम इस तरह से आप कोई भी compound में से किसी भी atoms का आप percentage composition भी काल सकते हो, right? बट बच्चे कहां के मारखा रखे गया, अगर मान को कि आपको formula दिना होगा है, MgSO4 इन्टूस 7X2O, अब आपको भी रहा है percentage of X2O, percentage of X2O in MgSO4, अब बच्चे कहां के भी जोगे भी सा, X2O तो यहां के भी होगा, फुडा फुडा मुडा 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 फुडा मु तो भी हम इसमें से कैसे की कल्गा एक बहुत ही सिंपल है, 7X2O, X2O का अगर मास मिना होगा, A1 होगा, तो 7X2O इन्टूस 7X2 इन्टूस 7X2O इन्टूस 7X2O इन्टूस 7X2O का गोलिपी जी आपका रहा जाएगा, इन्टू 100 सब के percentage पे जिकाल इन्टूस 7X2O इन्टूस 7 पुपन करने रखना, आपको ही कांट करना है, राइग, मैं सिब आपको एक एक एक्जम्ब एक्स्रेइन कर ऊड़ा, बागी के एक्जम्ब आपको कैल्कूलीट करने मरें, राइग, एंपरिकल फॉर्मूला, राइग, चल्ये इसको हम क्यां को देके मैंने पहरे ही बोला ग it is nothing but it is ratio of atoms in whole numbers, right, whole numbers means 1, 2, 3, 4, 5, 6, right, so यह चीज़ हो गए empirical formula के बाए, चल्ले है तो एक example में आपको लिपाठा हूं, right, in your not good statement, a compound which have, a compound, carbon, carbon is 40%, hydrogen is 6.7% and oxygen is 53.3%, 53.3%, find out molecular formula, क्या find करना है आपको? molecular formula, find out molecular formula, आपको molar mass भी लिया हुआ है, molar mass में इसका 60, आप इसे molecular weight भी बोल सकते है, right, तो यह statement पहरे लिख लो, बाद में आपको इसका जो solution है वो करवा था, तो यह एक statement आपको दिया होगा, इसके उपर से हमें empirical formula find करना है, so आपकी textbook में 5 steps दिये होए, वो भी एकदम सही है, लेकिन मैं आज जो आपको एट नई matter सिखा हूँगा, वो है table matter, कि table से हम उसको कैसे calculate कर सकते है, सी, वो भी आपकी textbook में जो steps दिये हो ही है, लेकिन मैंने उसको table form में convert कर दिया, तो सबसे पहले आपको table दोना है, इसमें सबसे पहली चीज़ आपको लिखनी है, वो है elements, क्या लिखना है, elements, elements के बार आपको लिखना है percentage by mass, पहले आप देख लो बार के लिखना, right, second है percentage by mass, third है atomic weight, atomic weight, फिर आता है table, जिसके अंदर आपको लिखना है, atomic ratio, atomic ratio क्या चीज़ होती है, वो होता है, mass divided by atomic weight, यह तो ओही चीज़ होगे, इन mole में जो हमने find किया था, n is equal to molar, evil mass divided by molar mass, तो यहां पे जो भी mass दिखा, उसको molar mass से divide करेंगे, यह फिर atomic mass से divide करेंगे, C, यह चीज़ समझो आप लो, हम क्या पर रहे है, mole concept समझ रहे, तो mole सही बात आए कि दूश्री कोई बात तो आएगी, right, so atomic weight, यह होगा हमारा percentage by mass, given mass divided by molar mass, right, फिर आदा है last, simplest ratio, क्या आदा है simplest ratio, okay, अभी लिखना stop करो, मैं पहले explain करेंगे रहा हूं, बात में आप लिख हो, right, तो सबसे पहले हम दिखते हैं कि हमारी statement जो ही, इसमें हमें कितने element डिये हुआ है, तो कौन-कौन से element है, carbon है, hydrogen है, oxygen है, right, तो T हो कोई यहां में लिख लिए है, carbon, hydrogen and oxygen, right, लिख लिया, अभी क्या करने, percentage by mass कितना नहीं हुआ है, तो percentage कितने है, तो percentage है 40, यानि कि यह 40 नहीं होगा, फिर है hydrogen 6.7% and oxygen है हमारा 53.3%, क्या होगा, 53.3%, अभी atomic rate carbon चाहितना आता है, 12 आता है, hydrogen का 1 आता है, oxygen का 16 आता है, right, अभी क्या होगा, कि atomic ratio is equal to given mass divided by total mass, यानि कि आपको इससे divide करना है, second वाली जो row है, column है, इसको third वाली column से divide करना है, तो चलने लिखे है, 40 divided by 12, 6.7 divided by 1 and 53.3 divided by 16, right, आपको समझ में आया, क्या कि आपने percentage by mass को atomic mass से हमने divide कर दिया, right, तो यहां पर हमें answer मिलेंगे, इसका answer आएगा 3.33, यह आपका हमारा 6.7 भी निकलेगा, यह होगा आपका से 3.33, right, तो यहां सबको समझ में आया, यह और नो, now the last column की is simplest ratio, अभी simplest ratio कैसे निकलेंगे, right, तो simplest ratio में आपको क्या करना है, कि यह जो हमारी 4.4 column है, जिसका जो answer आया, 3.33, 6.7, 3.33, तो यहां पर जिते भी element के अगर atomic ratio होगे, इसमें से जो smallest atomic ratio होगा, तो बाकी सारे जो numbers होगे, उसको smallest atomic ratio से divide होगे ना है, तो यहां पर smallest कुन सा है, तो 3.33, तो सारे answer से उसको आपको 3.36 से divide ना है, तो चलिए, यहां पर जिते है, 3.33 divided by 3.33, यह हो गया, 1 हमारा 6.7 divided by 3.33, तो यह हमारा nearly equal to 2 हो जाएगा, right, और लास्तर ना हमारा 3.33 divided by 3.33 is equal to 1, right, तो यह हो गया हमारा simplest ratio, तो अभी यहां पर हम लिखेंगे कि हमें जो end-based formula मिला हो, क्या मिलेगा, पहले मैंने बताया कि यह एक atomic ratio है, तो यहां पर हमारा जो end-based formula लिखेंगा, from the table, वो हमारा क्या होगा, carbon का 1 आया, hydrogen का 2 आया, और oxygen का क्या है है हमारा 1 ही है, right, तो यह सबसे पहला step आपने figure कर लिया, यानि कि यहां पर आप primary step जो है तो आपने finish कर लिया, primary step finish हो गया अगर आपने empirical formula find कर लिया, right, अभी सबसे जबनी चीज़ हमें statement में क्या दिया है, क्या find करना है, molecular formula, molecular formula, तो molecular formula को find करने के लिए, इसका भी हम एक formula लेटिंग के वह होगा, end into empirical formula, क्या होगा, end into empirical formula, right, अभी आपकोडों के सार्व आपने तो statement में हमें n ऐसे कुछ चीज़ तो दी नहीं थी, तो n क्या होगा, so n is cutting work, n is equal to molar mass, molecular weight, divided by empirical formula weight, right, तो molecular weight हमें कितना दिया होगा था, पहले मैंने आपको दिया ना कि molecular mass हमारे किता ना, 60, और empirical formula का कितना होगा, तो यह होगे हमारा 12 plus 2 plus 16, 240 plus 16 30 होगा, right, तो हमें n कितने भी हो, 2 निले, right, तो जब यहां के तुनिक के हम molecular formula find किते हैं, molecular formula is equal to, 2 into Cx2o, तो final formula हमें कितना में जाय है, C2x4o2, right, तो finally हमें molecular formula find कर लिया, समझ में आया, yes or no? Yes sir. So see you in the next class, okay? आंके जब दो, आंके जब दो,